नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं KamaldevRai और आपने एक बार फिर देखना शुरू कर दिया है आपका अपना चैनल TheGhazipur. दोस्तों इस समय मैं मौजूद हूं, इस जगह का नाम है करणपुरा। ये रेलवे स्टेशन मोहम्मदाबाद से थोड़ा सा पहले से रास्ता घूमता है और ये जाता है नोनहरा को, उसी रास्ते में स्थित गांव है। और ये आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये ठीक करणपुरा का राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड द्वारा पास रहमत कोल्ड स्टोरेज है जो कि मेरे ठीक पीछे है। और मेरे साथ एक महिला है, बुजुर्ग महिला है और ये इस बाग की रखवाली कर रही है। ये आम का बगीचा है। मैं अपने कैमरामैन से चाहूँगा कि थोड़ा सा कैमरा घुमा कर एक बार दिखा दें। ये आम का बागीचा है और इस बागीचे की ये रखवाली कर रही थी। मैंने देखा और इनके इस झोपड़ को भी दिखाई है जिसमें ये रहती हैं। ये आप देख सकते हैं तिरपाल डाला गया है और रात में ये यहीं पर विश्राम करती हैं। एक चारपाई है और इस चारपाई पे ये रहती हैं, सोती हैं, बैठती हैं। खैर आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि कैसे इनका जीवन बीत रहा है। ये बताइए क्या नाम है आपका?
केरवा।
केरवा नाम है आपका। आ, कहाँ की रहने वाली हैं?
हटा के।
आप हाटा की हैं। यहाँ पर इस बागीचे की रखवाली कर रहे रखवाली कर रहे हैं।
बगीचा के रखवाली।
क्या मिलता है इसका आपको?
सात हजार रुपया।
सात हजार रुपया महीने का?
हाँ। नहीं, एक बार टूट जाई तब।
अच्छा, जब तक टूटेगा नहीं तब तक आप यहीं रहेंगी?
हाँ, तब से ना टूटी तब से ऐजे रहब।
अच्छा, जब तक टूटेगा नहीं है तब तक यहीं रहेंगी। अच्छा, खाने पीने की व्यवस्था आपकी कैसे होती है?
ए, आपन भोजन बना लेना आ कहियो ना रहला तो सतुआ लियाई ना खाई ना, कहियो ना रही तो भूखे सुत जाए।
हम्म। हाँ दोस्तों, जब मैं आया हूँ तो मैंने देखा कि ये सतुआ खा भी रही थी। और सत्तू को जो है हमारे यहाँ सतुआ बोला जाता है और उस सत्तू को पानी में ये घोल के खा रही थी। इन्होंने देखा तो अब चाहे शर्म की वजह से, चाहे जिस भी वजह से इन्होंने उसको उस थाली को छुपाने लगी। तो मैंने पूछा भी कि दादी शर्मा काहे रही हैं, ये तो हम लोगों के पूर्वांचल के लोगों का लोकप्रिय जो है कि व्यंजन है, हम लोग इतने चाव से खाते हैं। सतुआन हम लोगों का त्यौहार है। अभी चौदह अप्रैल को हम लोगों ने मनाया धूमधाम से इसको, लॉकडाउन के बावजूद भी।
हम सब
खैर ये बताइए, आपके पति हैं?
पति हमार पच्चीस बरिस मर गल हूँ।
अच्छा, विधवा पेंशन मिलता है आपको?
ना, हमके ना मिलेला।
कितने दिनों से आपको जो है कि आपने कभी प्रयास किया?
अरे पाँच छः बरिस के विधवा पेंशन लिखावल, एको रुपया ना मिलल।
अच्छा, आ, आपके गांव के प्रधान कौन है?
ए भोला हवा।
अच्छा, भोला हैं। तो उनसे कभी आपने कहा कि विधवा पेंशन के लिए प्रयास करिए?
कहलन तब मिली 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 तो गइली तो खाता लेके मिलबे नहीं कइल।
अच्छा अच्छा, जब मैंने इनसे पूछा दोस्तों तो इन्होंने बताया कि ये, ये वनवासी हैं।
हाँ।
वनवासी जिन्हें स्थानीय भाषा में लोग मुसहर कहते हैं।
हाँ, मुसहर।
ये मुसहर हैं और ये उस जाति से बिलोंग करती हैं जिन्हें की सरकारें तमाम सुविधाओं को मुहैया कराने के लिए अधिकारियों को लगातार निर्देशित करती रहती हैं। इनके पास पिछले 25 वर्षों से इनके पति नहीं हैं और अभी तक विधवा पेंशन इनका मंजूर नहीं हुआ है। महज सात हज़ार रुपये के लिए जब तक ये बागीचे के फल टूट नहीं जाएंगे तब तक ये यहाँ पर रहेंगी। चाहे भोजन की व्यवस्था हो न हो, खुद बता रही हैं कि भोजन खुद बनाती हूँ, नहीं मिल पाता है सतुआ लाते हैं, उसको खाते हैं और जब वो भी उपलब्ध नहीं रहता है तो भूखे पेट भी सो जाते हैं। अच्छा दादी, ये बताइए आपके बच्चे कितने हैं?
हमारा बच्चा नहीं खसा, एक ठे लड़की है तो लड़की कमाई तो खाई आ ना सबकर घर घर पेंशन मिलेला आ हमके कबो ना मिलेला एको रुपया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमार बीस पच्चीस बरिस के मलकार मरल ना यहाँ खाना मिली तो हम जाए ना बलिया ले भीख मांग के ले के खाई ना।
हम्म। हम्म।
तो हम खोल के कहत हैं।
हम्म।
अब तो के बात कुल कही देहली जे ना मिलेला तो हम चल जाई ना। ई कुल बोले लागली से तो अपन उठब अपन कतहु चल जाइब मांगब खाइब।
आप समझ सकते हैं डीएम साहब, मैं ये वीडियो आपको भी भेज रहा हूँ। देखिए ज़िले के ये वो लोग हैं जो बिल्कुल ही निराश्रितों की श्रेणी में आएंगे और ऐसे लोगों को अगर आ, आप लोगों के माध्यम से विधवा पेंशन मिलने लगे तो कहीं ना कहीं इनकी दुआएं भी आप तक ज़रूर पहुंचेंगी। और मुझे मालूम है कि जैसे ही आपके संज्ञान में ये जानकारी आएगी, आप तुरंत अपने मातहतों को निर्देशित करेंगे कि इनका विधवा पेंशन जल्द से जल्द जारी किया जाए। दोस्तों, ऐसे लोग जहां भी मुझे दिखेंगे मैं उनके मुद्दों को उठाता रहूंगा। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय लिखकर हमें ज़रूर बताएं।